हेलो बच्चों, I am अर्चना चौधरी। हम पढ़ रहे हैं chapter eight cell the unit of life, और आज का हमारा लेक्चर रहेगा Cilia and Flagella. Cilia और Flagella सेंट्रियोल से बनते हैं, सेंट्रियोल, और सेल में दो सेंट्रियोल मिलते हैं, ठीक है ना। एक बार हम इसके स्ट्रक्चर देखते हैं। ये है सेल और ये है सेंट्रियोल, ये है सेल पूरी और ये है सेंट्रियोल, ठीक है। ये, ये एक दूसरे के 90 एंगल पे होते हैं। 90 एंगल कौन सा होता है? ये 90 एंगल है, है ना। और अगर इसको हम सामने से देखें तो ये ऐसा होता है, ठीक है। और जब हम सामने से देखते हैं ना तो इस तरह दो सेंट्रियोल हमें नजर आती हैं, एक ये और एक ये। Cilia सिंगुलर सीलम, Cilia का जो सिंगुलर होता है सीलम, मतलब उसमें सिर्फ एक ही Cilia मिलता है। एंड Flagella का सिंगुलर होता है फ्लैजिलम और hair like outgrowth of the cell membrane. Cell membrane की आउटग्रोथ ये कैसे होती है? जैसे ये सेल है, ठीक है, वो सेल के सेंट्रियोल से फाइब्रिल्स निकलते हैं ऐसे पैरेलल, ठीक है। और इस पे जो कवरिंग होती है ना, ये सेल मेम्ब्रेन की होती है ऐसे। तो ये हुई ना सेल की आउटग्रोथ, सेल की आउटग्रोथ, ठीक है। Cilia are small structure which work like oar. जो Cilia होते हैं ना वो स्मॉल होते हैं then the Flagella, और ये संख्या में ज्यादा होते हैं। और सभी Cilia एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। जैसे अगर ऐसे कर रहे हैं ना ऐसे, तो ये बन गया ना और टाइप, जैसे बोट की पतवार होती है ना, एक तरफ ही उसका मूवमेंट होता है और जो बोट है वो आगे चलती है। इसी तरह Cilia का जो मूवमेंट होता है ना वो भी सब एक ही डायरेक्शन में होता है। Cilia प्रोकैरियोट्स में मिलते हैं, और जो Cilia है ना रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में भी मिलता है, ह्यूमन के रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में भी मिलता है, क्योंकि एक तरफ ऐसे मूवमेंट होता है तो जो म्यूकस होता है ना वो आगे की तरफ उसको धकेलता है। Causing the movement of either the cell और द सराउंडिंग फ्लूइड। NCERT बता रही है कि जब Cilia का मूवमेंट होता है तो इसकी वजह से या तो सेल में मूवमेंट होता है या सराउंडिंग फ्लूइड मूवमेंट होता है। ये बात हो रही है यूकैरियोटिक सेल की, ठीक है ना। जो यूकैरियोटिक एनिमल्स होते हैं उसमें जो Cilia है उनमें Cilia का काम होता है जो साइटोप्लाज्मिक फ्लूइड होता है उसके मूवमेंट में होता है, ठीक है। जो Cilia है ना ये ओविडक्ट या फिलोपियन ट्यूब में भी मिलते हैं। जैसे ये ओवरी है तो ओवरी से जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर निकलती है ना ऐसे, उसे फिलोपियन ट्यूब या ओविडक्ट बोलते हैं। दो ओवरी होती है ना ह्यूमन बीइंग में, तो इस तरह से फिलोपियन ट्यूब। और जो यहाँ पे जो है ये Cilia लाइक स्ट्रक्चर मिलती है जो ओवा को एक तरफ पुश करती है, ठीक है ना।
तो flagellum are comparative longer and responsible for the cell movement. जबकि जो Flagella होता है ना वो Cilia से लॉन्गर होता है और ये मूवमेंट में काम करता है, मतलब लोकोमोशन में। जो प्रोकैरियोट होते हैं उनके लोकोमोशन में काम करता है Flagella, जैसे पैरामीशियम है। और Cilia जो है ना वो यूकैरियोट्स में नहीं मिलते हैं, Flagella स्पर्म में मिलते हैं, ह्यूमन स्पर्म में भी Flagella मिलते हैं और इन Flagella की वजह से स्पर्म मूवमेंट करता है, ठीक है ना। The prokaryotic bacteria also possess flagella but these are structurally different from that of the eukaryotic flagella. मतलब दोनों की स्ट्रक्चर में असमानता होती है, प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया में और यूकैरियोटिक जो Flagella है उसके स्ट्रक्चर में अंतर होता है। जो प्रोकैरियोटिक Flagella होता है उसका अरेंजमेंट होता है वन प्लस जीरो, जबकि जो यूकैरियोटिक Flagella होता है उसका अरेंजमेंट होता है नाइन प्लस टू। ये प्रोटीन की एक स्ट्रक्चर मिलती है, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनाती है जो पूरे एक रिंग बनाती है और बीच में होलो होता है, ठीक है। तो ये तो होता है प्रोकैरियोटिक Flagella, जबकि नाइन प्लस टू के अरेंजमेंट होता है यूकैरियोटिक Flagella. मतलब जो प्रोटीन है ना वो इस तरह से डुबलेट के रूप में उसमें नाइन रिंग लाइक स्ट्रक्चर ऐसे मिलती है, नाइन होती है ये, ठीक है, नाइन होती है और बीच में भी दो प्रोटीन के फाइबर अटैच होते हैं, ठीक है ना। इस तरह इसका अरेंजमेंट हो जाता है नाइन प्लस टू, मतलब ये स्ट्रक्चरली डिफरेंट होते हैं। प्रोकैरियोट और यूकैरियोटिक Flagella जो है ये स्ट्रक्चरली डिफरेंट होते हैं। ये एक डायग्राम दे रखा है NCERT में, देखो ये ये प्रोटीन के फाइब्रिल होते हैं जो डुप्लेट होते हैं, मतलब दो के पेयर में होते हैं, एक पेयर में होते हैं। ये नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट है, नाइन प्लस टू। ये जो नाइन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये प्रोटीन के फाइब्रिल होते हैं जो डुबलेट के स्ट्रक्चर में होते हैं। ये होते हैं डुबलेट, मतलब दो होते हैं, एक और दो एक साथ अटैच होते हैं पेयर में। इनको कहते हैं पेरिफेरल माइक्रोट्यूबुल्स। पेरिफेरल मतलब जो पेरिफेरी में होते हैं उसको कहते हैं पेरिफेरल माइक्रोट्यूबुल्स, ठीक है। माइक्रोट्यूबुल्स के बने होते हैं, ये प्रोटीन के होते हैं, डायनिन प्रोटीन, डायनिन प्रोटीन से ये बनते हैं। और सेंटर में भी दो होते हैं सेंट्रल माइक्रोट्यूबुल्स, ये भी दो के रूप में ही मिलते हैं, ठीक है ना। प्रोटीन के ये फाइब्रिल होते हैं। तो इस तरह से अरेंजमेंट हो जाता है नाइन प्लस टू, नाइन ये पेरिफेरल और टू सेंट्रल के, और ये दोनों सेंटर के भी आपस में अटैच होते हैं और सेंटर के पेरिफेरल से भी अटैच होते हैं। जो सेंटर के होते हैं ये निक्सिन प्रोटीन के बने होते हैं, निक्सिन, ये निक्सिन प्रोटीन के बने हुए होते हैं। तो इसको बोलते हैं नाइन प्लस टू अरेंजमेंट, ठीक है। और Cilia और Flagella इनकी स्ट्रक्चर समान ही होती है, लेकिन ये प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में दोनों में अंतर होता है। मतलब प्रोकैरियोट Flagella और यूकैरियोट Flagella दोनों में अंतर जरूर होता है स्ट्रक्चरली। लेकिन जैसे यूकैरियोटिक Flagella और Cilia है, लेकिन यूकैरियोटिक Flagella और Cilia दोनों समान होते हैं, ठीक है।
Electron microscopic study of a cilium और the flagellum show that they are covered with plasma membrane. ये बताया अभी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच होते हैं। जैसे ये सेल है और सेल से ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन की आउटग्रोथ होती है और सेंट्रियोल से निकलते हैं ऐसे पैरेलल माइक्रोफाइब्रिल, ठीक है। ये नाइन के ऐसे ऐसे जो है नाइन के रूप में अटैच होते हैं, अभी देखा है ना, अभी देखा था। और जो पैरेलल माइक्रोफाइब्रिल है ना, इनको बोलते हैं एक्सोनिम, एक्सोनिम, इन्हीं को बोलते हैं axoneme. Their core called the axoneme, core मतलब बीच का हिस्सा। Possess a number of the microtubules running parallel to long axis. ये माइक्रोट्यूबुल्स हैं, ये जो ऊपर देखे थे ना, ये ऐसे पैरेलल, ये सामने से देखे उधर, ये ऊपर जो है ना, ये ऐसे इस डायग्राम सामने से देखे है ना, ये जो है ना, ये ये सामने से देखे, ये सामने से ऐसे दिखते हैं, है ना। लेकिन ये माइक्रोट्यूबुल से बने हुए फाइब्रिल होते हैं, नाइन होते हैं, नाइन के अरेंजमेंट, दो दो के पेयर में, है ना, ऐसे नाइन होते हैं। The axoneme usually has nine duplet of radially arranged peripheral microtubules and a pair of centrally located microtubules. मतलब एक सेंटर में मिलते हैं दो और ये पेरिफेरल मिलते हैं ऐसे, ये डुप्लेट के रूप में मिलते हैं। नाइन होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, ऐसे मतलब ऐसा बना सकते हैं, ऐसे ये नौ होते हैं, ऐसे चार पाँच छः सात आठ और नौ, और डुप्लेट लाइक स्ट्रक्चर में ये मिलते हैं, डुप्लेट, ये माइक्रोट्यूबुल्स है ऐसे, और बीच में होते हैं दो, ये भी माइक्रोट्यूबुल्स के बने हुए होते हैं। Such an arrangement of the axonemal microtubule is referred to as the 9 plus 2 array. The centrotubules are connected by the bridge and is also enclosed by the central sheath. ये होती है सेंट्रल, ये है सेंट्रल शीथ, ठीक है। सेंट्रल शीथ के अंदर ये एक सेंट्रल माइक्रोट्यूबुल्स होते, ये भी डुप्लेट होते हैं, ठीक है। और ये आपस में भी जुड़े होते हैं और ये सेंट्रल ट्यूबुल है ना, पेरिफेरल माइक्रोट्यूबुल से भी जुड़े हुए होते हैं। Which is connected to one of the tubules of the each peripheral doublet by the radial spoke. Radial spoke. मतलब दो में से एक से ये जो सेंट्रल ट्यूबुल्स हैं ये अरेंज होते हैं। Thus there are nine radial spoke. तो इस तरह से नाइन रेडियल स्पोक बनते हैं। The peripheral duplet are also interconnected by linker. जो पेरिफेरल डुप्लेट होते हैं ये भी इंटरकनेक्टेड होते हैं लिंकर के द्वारा। Both the cilium and flagellum emerge from centriole like structure called the basal body. तो ये जो Flagella और Cilia है ना, ये सेंट्रियोल से बनते हैं, और जब सेंट्रियोल Flagella या सीलियम बनाती है तो तब उसको बेसल बॉडी या बेलीफ्लोब्लास्ट या बेसल ग्रेन्यूल्स बोलते हैं, ठीक है।
तो आज का हमारा टॉपिक था Cilia and Flagella. Cilia और Flagella दोनों में अरेंजमेंट मिलता है नाइन प्लस टू का, जबकि प्रोकैरियोटिक Flagella में जो अरेंजमेंट होता है वो होता है वन प्लस जीरो का। जो यूकैरियोटिक Flagella होता है उसमें जो माइक्रोफाइब्रिल होते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं, उनका अरेंजमेंट नाइन प्लस टू के रूप में होता है। नाइन पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं, जबकि सेंटर में एक पेयर होता है और ये आपस में जुड़े होते हैं। सेंटर के जो माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं वो आपस में भी जुड़े होते हैं और जो पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं उससे भी वो जुड़े हुए होते हैं। जो Cilia है वो संख्या में ज़्यादा होते हैं और इनका मूवमेंट एक तरफ ही होता है, जबकि Flagella जो है उनकी संख्या कम होती है, जबकि इनका जो है फ्री मूवमेंट होता है, मतलब किसी भी तरफ ये मूवमेंट कर सकते हैं। हर Flagella का मूवमेंट दूसरे Flagella से इंडिपेंडेंट होता है। ठीक है बच्चों, तो ये था आज का टॉपिक। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। ये मेरा न्यू चैनल है, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you बच्चों।